Hello everyone, welcome to Physics Siddhant. तो काफ़ी ज़्यादा गैप हो गया यार हमारे वीडियोस के बीच में, कोई नहीं, गैप फिल कर देंगे हम लोग फटाफट से। थोड़ा इस बीच में काफ़ी बिजी हो गया था इसलिए हमारे वीडियोस भी नहीं आ रहे थे। कोई नहीं, अब फटाफट हम लोग ट्राई करेंगे जल्दी जल्दी हमारे वीडियोस हम लोग लेके आएँगे, है ना। तो चलो हम लोग, अ, Irodov का प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं 1.124। देखो प्रॉब्लम अगर तुम मेरे वीडियोस को देख रहे हो तो सबसे पहले तो ये देखने की कोशिश करो, या फिर तुम खुद से सॉल्व कर रहे हो, ये देखने की कोशिश करो कि तुम उसको सोच पा रहे हो कि नहीं, उस अप्रोच को तुम पकड़ पा रहे हो कि नहीं, वो तुम्हारा मेन एम होना चाहिए। अगर मेरे साथ भी सॉल्व कर रहे हो, मैं तुमको टाइम दूँगा, तुम उस चीज को सोचने की कोशिश करो कि हम लोग कैसे अप्रोच करें, है ना। मान लो तुम्हारे पास पहली बार इसको एग्जाम में क्वेश्चन, इस तरह का एक क्वेश्चन तुम्हारे पास आ जाए तो तुम लोग क्या करोगे, कैसे सोचोगे, वो थॉट प्रोसेस तुमको डेवलप करना है। मेन एम वो है यहाँ पर, Irodov के प्रॉब्लम को सॉल्व करने में तुमको ये चीज हमेशा ध्यान रखना है, थॉट प्रोसेस तुमको डेवलप करना है, ठीक है। चलो खैर हम लोग देखते हैं। A chain of mass, mass दिया हुआ है एक चेन का, है ना, और इसको रखा गया, कहां पर रखा गया है, रफ सरफेस टेबल में। तो एक टेबल है, है ना, इस तरह का। सपोज हम लोग एक टेबल बनाते हैं, हम्म, ऐसा है टेबल, कुछ ऐसा होगा, इस तरह का टेबल है, सब रफ टेबल है ये हमारा पास, ये इसका जो सरफेस है वो रफ है, और इस पे एक चेन रखा हुआ है। कैसे रखा हुआ है, चे-, चेन ऐसा रखा हुआ है कि यहां पर आगे तुमको पता चलेगा, chain start sliding off the table by itself provided overhanging part equals 1/3 of the chain length. मतलब यहां पर कुछ लटका हुआ है, चेन कैसा रखा हुआ है, इस, इसमें कुछ इस तरह से लटका हुआ है, चेन इस तरह से टेबल में लटका हुआ है, और ओवरहैंगिंग जो पार्ट है, इधर वाला जो पार्ट है, that is 1/3। मतलब अगर मैं इसको total length of the chain is L, है ना, एम मास है और एल लेंथ है, तो ओवरहैंगिंग पार्ट कितना है, this is L by three, मतलब 1/3, और इधर जो बचा हुआ पार्ट कितना हो जाएगा, 2/3 हो जाएगा, है ना, 1/3 और 2/3, इस तरह से चेन लटका हुआ है इस तरह से। अभी बोला गया what will be the work performed by the friction force acting on the chain by the moment it slides completely off the table. अब ये फिर यहां से स्लाइड करना स्टार्ट करता है ये चेन, खुद ब खुद, खुद ब खुद स्लाइड करना स्टार्ट करता है, और स्लाइड होते होते ये पूरा का पूरा जो ऊपर वाला ये जो पोर्शन है, ये पोर्शन यहां से यहां तक का पोर्शन, ये पूरा नीचे की तरफ आ जाता है, है ना, और ये पूरी तरह से टेबल से गिर जाता है ये चेन। तो इसमें कितना वर्क डन हुआ फ्रिक्शन का, फ्रिक्शन का वर्क डन हमें निकालना है। अब जरा ध्यान से देखो इस क्वेश्चन में जो थॉट प्रोसेस की मैं बात कर रहा था, अभी यहां पे म्यू नहीं दिया हुआ है, है ना, जो तुम्हारा फ्रिक्शन कोएफिशिएंट होता है वो नहीं दिया हुआ है। अब कैसे करोगे, फ्रिक्शन फोर्स कैसे निकालोगे, है ना। तो क्वेश्चन में इसका राज छुपा हुआ है। अगर तुम ध्यान से देखो, एक बार थोड़ा सा सोचो, खुद से सोचने की कोशिश करो, क्वेश्चन में किस पॉइंट में कुछ तुमको हिंट दिया हुआ है इस चीज के लिए, इस पर्टिकुलर चीज के लिए। यहां से देखो, the chain start sliding off the table by itself.
खुद ब खुद स्लाइड करने लगता है। मतलब जस्ट स्लाइडिंग की कंडीशन रही होगी इस पोजीशन पे जब ये ट्वेल्व बाई थ्री और एल बाई थ्री लटका होगा, जस्ट ये स्लाइड करना स्टार्ट किया होगा, जस्ट उस मोमेंट पे सारे फोर्सेस बैलेंस हो रहे होंगे और थोड़ा सा फोर्स अगर नीचे की तरफ ज्यादा लग गया तो वो स्लाइड करना स्टार्ट हो गया। मतलब जस्ट इस कंडीशन में हम लोग फोर्सेस को इसमें बैलेंस कर सकते हैं, है ना, जस्ट। और उसके बाद थोड़ा सा हल्का सा थोड़ा सा ऐसा हुआ तो वो गिरने लगा। मतलब जस्ट हम लोग उस पर्टिकुलर पॉइंट पे फोर्सेस को बैलेंस करते हैं। अब चेन में कौन कौन से फोर्सेस लग रहे होंगे, ध्यान से देखो जरा। यहां पर एक तो इस इतने इतने का वेट लग रहा होगा, इतने का, इतने पार्ट का सिर्फ वेट लग रहा होगा, है ना। इधर का वेट अलग है, इधर वाले पार्ट को दो पार्ट में एनालिसिस करो तुम इसको, इतने पार्ट को एनालिसिस करो, है ना। इतने पार्ट में नीचे की तरफ, टेबल के नीचे की तरफ इस, इस पर्टिकुलर मास का मैं एम वन जी बोल देता हूं, एम वन मास लग रहा होगा, है ना। इतने से इतने का मास मैंने एम वन मान लिया है, दैट एम वन जी एक लग रहा होगा। यहां से इसके ऊपर टेबल इसको नॉर्मल प्रोवाइड कर रहा होगा, है ना। दूसरा फ्रिक्शन फोर्स इधर कुछ लग रहा होगा, है ना, फ्रिक्शन फोर्स लग रहा होगा इस पार्ट में, ये जो ट्वेल्व बाई थ्री लेंथ वाला पार्ट है। अब इधर भी एल बाई थ्री वाले में क्या क्या लग रहा होगा, है ना। एल बाई थ्री को अगर मैं सेपरेट आउट करूं तो यहां से मैं एक चीज और बोल सकता हूं, देखो एल, इस एल बाई थ्री को एक काम करो, ऐसा समझो, यहां से इस, इस पार्ट से देखो, यहां से ये वाला जो पार्ट है इस पे ऊपर की तरफ टेंशन फोर्स लगा रहा होगा। मैं एल बाई थ्री वाला को बना रहा हूं, एल बाई थ्री में ऊपर की तरफ एक टेंशन फोर्स लग रहा होगा, है ना। और वो कैसे बैलेंस हो रहा, हो रहा होगा, इस एल बाई थ्री के, अ, जो वेट है उससे, एल बाई थ्री जो है लेंथ उसके वेट से, दैट इज एम टू मैं बोल देता हूं, एम टू जी अभी के लिए, है ना। जो ये एल बाई थ्री जो लेंथ है उसका weight M two G, M two G, M two मैं मान रहा हूं, तो वेट, तो ये टेंशन और ये M two G balance out हो रहे होंगे, है ना। अब जरा ये देखो, अगर एल लेंथ का मास एम है तो एल बाई थ्री का मास एम बाई थ्री मैं बोल सकता हूं ना, तो एम टू कितना हो जाएगा, एम बाई थ्री बोल सकता हूं ना, एम बाई थ्री। उसी तरह एम वन कितना हो जाएगा, ये टू एल बाई थ्री का मास है तो टू थर्ड लेंथ है तो two by three, two by three M G, है ना। सिंपल यूनिटरी मेथड है यार, एम मास है, एल लेंथ है, तो एल बाई थ्री का मास कितना हो जाएगा, M by three, twelve by three का मास कितना हो जाएगा, टू एम बाई थ्री। तो इस तरह से हमने यहां पर निकाल लिया। अब ये वाला जो ट्वेल्व, ट्वेल्व बाई थ्री है उसको, ट्वेल्व बाई थ्री जो लेंथ है चेन का उसको देखो ना, ट्वेल्व बाई थ्री को मैं बनाता हूं, इस पे मैं बोल रहा हूं कि एक नॉर्मल लग रहा होगा, नीचे की तरफ एमजी लग रहा होगा, इधर फ्रिक्शन फोर्स लग रहा होगा और इधर एक टेंशन है। अगर जस्ट बैलेंस की कंडीशन है इस ट्वेल्व, ट्वेल्व बाई थ्री लेंथ वाले के लिए भी हम लोग जस्ट बैलेंसिंग का कंडीशन अगर हम लोग बनाएं तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, यहां से देखो टेंशन ने फ्रिक्शन को बैलेंस किया होगा और टेंशन की वैल्यू कितनी है, ये इसको बैलेंस कर रहा होगा, tension M by three G को भी बैलेंस कर रहा है यहां पर इस पॉइंट पे, है ना। तो M, M by three G के बराबर है और फ्रिक्शन फोर्स कितने के बराबर होगा, जस्ट स्लाइडिंग की कंडीशन है, मतलब म्यू इंटू एन, तो म्यू इंटू एन, एन कितना होगा देखो, एन यहां पर कितना है, यहां पर, अ, टू थर्ड है ना, तो two third of M G.
N कितना है यहाँ पर? Two third of M G, M G, तो two by three M G. N कितना है? Two third of M G, क्योंकि ये वाला जो नॉर्मल है टेबल पे नॉर्मल कौन लगा रहा होगा? सिर्फ इतना, इतना पार्ट लगा रहा होगा ना, तो two third of M G, normal two third M G को वो बैलेंस होगा वर्टिकल फोर्सेस। तो यहाँ से एम बाई थ्री और एम बाई थ्री को मैं काट देता हूं, तो म्यू की वैल्यू देखो और जी से जी कैंसिल आउट कर दे, one by two that is point five. Mu की वैल्यू हमें आधा, हाफ, म्यू की वैल्यू हमें कितनी मिल गई? हाफ। अब ये चीज हमारे लिए अब आसान हो गया, अब हम लोग इसका वर्क डन निकाल सकते हैं, है ना। तो वर्क डन के लिए चलो आ जाओ इस पे वर्क डन निकालना जब, तो कंडीशन कैसी है हमारे पास, ये हमारे पास में टेबल है, है ना, ये टेबल है और यहां पर हमारी चेन है। तो मैं ऐसा बोलता हूं कि थोड़ा सा चेन आगे की तरफ शिफ्ट हो गया, मतलब यहां से यहां पर चेन था इनिशियली, ये जो चेन था वो यहां तक, यहां तक था, है ना। अब ये धीरे धीरे स्लाइड करता हुआ एक्स स्लाइड हो गया किसी पर्टिकुलर डिस्टेंस पे। देखो वर्क डन हम लोग कैसे निकालेंगे, इंटीग्रल एफ, अगर हम लोग, अ, अगर हमारे पास वेरिएबल फोर्स है तो हम लोग वर्क डन कैसे निकालते हैं, integral F D X, F D S बोलते हैं, इसमें एक्स हमारा ये है, है ना, एक्स हमारा ये है, तो integral F D X variable force के लिए, अदरवाइज वेरिएबल फोर्स नहीं रहता तो F, F into D S हो जाता है ना, एफ इंटू डी एस। लेकिन यहां पर वेरिएबल फोर्स है तो इसको हम लोग को इंटीग्रल के अंदर रखना पड़ेगा, इंटीग्रल के बाहर नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि यहां पर एक्स के साथ वेरी कर रहा है, जो फोर्स है फ्रिक्शन फोर्स वो वेरी कर रहा है। क्यों, जरा देखो ध्यान से, इनिशियल मतलब इनिशियली ये twelve by twelve by three length यहां पर था, है ना। अब ये आगे की तरफ एक्स शिफ्ट कर गया, ये जो चेन है वो स्लाइड करता करता आगे की तरफ एक्स शिफ्ट कर गया, मतलब हमारा जो यहां पर इस ये पॉइंट इनिशियल पॉइंट ओ था, ये आगे की तरफ एक्स शिफ्ट कर गया। अब, अब इस जगह पर हम लोग निकाल लेते हैं कि फ्रिक्शन फोर्स कितना रहेगा, तो friction as a function of x मेरे पास में निकल जाएगा, तो फिर हमें इंटीग्रेट करके वो हम लोग फिर उसका वर्क डन निकाल सकते हैं। तो यहां पर अगर, यहां पर अगर हम लोग देखें कि इसमें कितना फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है, तो फ्रिक्शन फोर्स अभी यहां पर काइनेटिक फोर्स, फोर्स लगने लगेगा, है ना। तो kinetic force, kinetic, uh, friction force लगेगा, तो एफ काइनेटिक जो होगा वो म्यू इंटू एन के बराबर होगा। नॉर्मल रिएक्शन देखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये वाला पार्ट देखना पड़ेगा, ये वाला पार्ट नीचे की तरफ इसका मान लो मास एम है तो एम डैश जी लगा रहा होगा और यहां से नॉर्मल लग रहा होगा, है ना, एम डैश मास मैं मान रहा हूं इतने का, तो एम डैश जी और नॉर्मल ये बैलेंस हो रहा होगा, तो नॉर्मल एम डैश जी के बराबर हो गया, मतलब mu into M dash into G, ये आ गया मेरे पास में फ्रिक्शन, काइनेटिक फ्रिक्शन। अब एम डैश को देखो, एम डैश हम लोग कैसे निकाल सकते हैं। अभी इसका लेंथ कितना बचा हुआ है अगर ध्यान से देखो तो ट्वेल्व बाई थ्री में से एक्स मूव कर चुका है ये, मतलब ये जो बचा हुआ जो, आ, ये यहां तक, यहां से यहां तक का जो लेंथ है, वो लेंथ है वो twelve by three minus x हो गया, ये तो लेंथ हो गया। अब इस लेंथ का हमें मास निकालना है, तो इस लेंथ का मास निकालने के लिए कैसे, length into mass per unit length.
या लेंथ इंटू मास, जो भी तुम लोग बोलना चाहो, मास पर यूनिट लेंथ ही तो है, mass density, mass per unit length, mass divided by length, unitary method है ना। एम बाई एल लेंथ का मास एम है तो इतने लेंथ का मास इतना इंटू एम बाई एल, इतना समझते हो है ना। तो ये इसका मास हो गया, मतलब एम डैश की वैल्यू इतनी हो गई। अब जो फ्रिक्शन फोर्स है मैं वापस से लिख देता हूं, म्यू इंटू जी, जी को इधर ले लेते हैं, म्यू इंटू जी इंटू इतना ट्वेल्व बाई थ्री इंटू, इसको मल्टीप्लाई भी कर दो तो ये एल से ये कितना का हो जाएगा, टू बाई थ्री माइनस ये एल से एल टू बाई थ्री हो जाएगा, minus M X two by three G two by three M भी आएगा, है ना, two by three M, L से एल कैंसिल हो गया, टू बाई थ्री एम आ गया, माइनस ये कितना बच गया, M X by L, M X by L, ये आ गया, ये आ गया मेरे पास में फ्रिक्शन की वैल्यू। अब यहां पर पुट करके हमें इंटीग्रेट करना, लिमिट देखते हैं हम लोग कैसे निकालते हैं। तो वर्क डन जो है वो आ गया हमारे पास में integral of mu g into two M by three minus M X by L. और कहां से कहां तक इंटीग्रेट करना है हमें, हमें करना है इसको एक्स कहां से कहां तक वेरी करेगा, एक्स यहां पर एक्स इक्वल्स टू जीरो था और ये जाता जाता जब पूरी तरह से ये स्लाइड कर जाएगा तो एक्स कितना हो जाएगा यहां पर इस पॉइंट पे टू एल बाई थ्री, वो पूरा का पूरा two L by three travel कर लेगा, है ना। तो x equals to two L by three तक, यहां से यहां तक, है ना, पूरा का पूरा यहाँ पूरा ट्रेवल कर लेगा, है ना। एक्स इक्वल्स टू जीरो यहां से एक्स इक्वल्स टू जब तक ये टू एल बाई थ्री हो जाएगा तब ये पूरा चेन नीचे की तरफ गिर जाएगा, तो टू एल बाई थ्री पे ये चेन नीचे की तरफ गिर जाएगा, तो जीरो से लेके टू एल बाई थ्री तक इंटीग्रेट करना है, ओके। तो म्यू जी तो कॉमन निकाल दो। अब टू एम बाई थ्री है तो टू एम बाई थ्री का इंटीग्रल कितना हो जाएगा, two M by three into ये डी एक्स के साथ, है ना, F into D X, D X के साथ ये वर्क डन हो गया। टू एम बाई थ्री, तो ये तो कांस्टेंट है, एक्स आ जाएगा that is two L by three minus M by L, X का इंटीग्रल हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, तो एक्स स्क्वायर मतलब इसका square by two, that is four L square by nine by two. और म्यू की वैल्यू भी हम लोग यहां से पुट कर देते हैं one by two by two, तो टू से मैं सबका ये टू काट देता हूं और ये आ, इसका टू कट जाएगा, है ना, ये टू से। अब ये टू इसको भी काट खा जाएगा और आ, ये एल से एक एल कट गया, ये बच गया जी और नाइन में कॉमन है, जी बाई नाइन कॉमन निकाल दिया, नाइन इससे कॉमन, नाइन इससे कॉमन, और अंदर बचा two M L, two M L minus M L, two M L minus M L that is M L. तो ये बन गया मेरे पास में M G L divided by nine, इतना वर्क डन हो गया। ये हमारे पास में आंसर आएगा। पुट पुट करना है तो देख लो M G L by nine, M G L by nine कितना आ जाता है देख लेते हैं, है ना। चलो वो भी फाइनल भी हो, फाइनल आंसर आ जाएगा हमारे पास। एम कितना है पॉइंट एट, आठ बटा दस, जी एल L three by two मतलब वन पॉइंट फाइव है ना, M G L by nine, यही तो आया था ना, M G L by nine, तो ये हमारे पास में इतना जूल आंसर आ जाएगा वर्क डन। तो ये कट गया, आ, तीन तिया नौ, दो चौके आठ, four by three, that is one point three three, one point three three joule, ये हमारे पास में वर्क डन आ जाएगा। तो ये फाइनल तुम्हारे पास में आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से अप्रोच को हमें समझना है, है ना, बस सॉल्व नहीं करना है, मतलब किसी का सॉल्यूशन देखना नहीं है, हमें खुद से अप्रोच को डेवलप करना है, ये हमारा प्राइम एम होना चाहिए अगर हम लोग JEE Advanced के लिए टारगेट करें। अच्छा, इसमें एक छोटी सी बात, अदरवाइज कमेंट सेक्शन में लोग मुझे गाली देने लगेंगे। फ्रिक्शन फोर्स है तो उसका वर्क जो है वो नेगेटिव होगा, है ना, वर्क होगा नेगेटिव, क्योंकि फोर्स, फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है पीछे की डायरेक्शन में, फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है और हमारा डिस्प्लेसमेंट हो रहा है आगे की डायरेक्शन में, तो बहुत जाहिर सी बात है कि इसमें जो फ्रिक्शन फोर्स आएगा वो नेगेटिव आएगा, है ना। इसलिए कमेंट सेक्शन में गाली देने से पहले यहाँ पर मैं तुम, तुम्हारे लिए ये चेंज कर देता हूँ, यहाँ पर ये सारा जो है वो नेगेटिव वैल्यू आएगा क्योंकि फोर्स लग रहा है आगे, तो एफ डी एक्स जो आएगा, F D X cos theta आएगा, तो F D x cos theta में वो, अ, कॉस वन एटी डिग्री आएगा, तो वो नेगेटिव हो जाएगा। और ऐसे भी फ्रिक्शन फोर्स पीछे लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट आगे की तरफ लग रहा है, तो, अ, वन एटी डिग्री का फेज डिफरेंस है, मतलब उसमें डिफरेंस आएगा, तो उसमें, अ, जो, अ, वर्क डन होगा वो नेगेटिव हो जाएगा। ये चीज़ समझ, समझ, समझ में आ रहा होगा, है ना। तो इसलिए एक माइनस साइन यहाँ पर आएगा और फाइनल आंसर में भी यहाँ पर तुम्हें एक माइनस साइन के साथ दिखेगा। होप तुम्हें मजा आया होगा, और मजा आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लेना, और हम लोग जल्दी जल्दी वीडियो लेके आएंगे। चलो फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।